साथियों नमस्कार, आज आपके लिए एक मैं सबसे अलग फार्मूला लेकर आया हूँ। आज आपको कोई दवा पिलाने का नहीं बोलूँगा और ना ही कोई इंजेक्शन लगाने का बोलूँगा। कुछ ऐसी दवा लेकर आया हूँ, केवल पाँच बूंद यदि आप किसी बकरे को पिला देते हो तो उसका वजन बढ़ने लगता है, वो तेजी से मोटा तगड़ा ताज़ा पहलवान होने लगता है। वह भी कितनी दवा से? ओनली पाँच बूंद, केवल पाँच बूंद उसके मुंह में डालो, वजन बढ़ा लो। केवल पांच बूंद दवा। ऐसी कौन सी दवा आ गई मार्केट में? अरे नई दवा है और बहुत पुरानी दवा है, नई क्या बहुत पुरानी दवा, लेकिन लोग इसके बारे में जानते ही नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है। लेकिन आज आपके लिए मैं वह दवा लेकर आया हूँ जो आप केवल पांच बूंद दवा किसी बकरे, किसी छोटे मेमने के यदि मुंह में डाल देते हैं तो उसका वजन तेजी से, उसकी ग्रोथ बढ़ने लगती है, तेजी से उसकी हाइट और उसका वजन तेजी से बढ़ने लगता है। तो उस दवा के बारे में जानने से पहले आप हमारे चैनल, जो प्यारा सा हमारा चैनल है जिसका नाम है Hada vets club, इस चैनल को आप सबसे पहले सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। लाइक करना ना भूल जाए, लाइक करें तभी आपके बकरे का वजन बढ़ेगा, यह गारंटी है। तो लाइक जरूर कर देना, लाइक करें और सब्सक्राइब भी कर लें, फिर देखना आपके बकरे का वजन कैसे बढ़ता है। तो साथियों लाइक सब्सक्राइब आपने कर दिया, उसके बाद बढ़ते हैं हम उस दवा की ओर। तो साथियों हर पशु मालिक का सपना रहता है, जो भी बकरी पालन करते हैं उनका सपना रहता है कि मेरे भी बकरे बड़े मोटे तंदुरुस्त रहे। और वो क्या करते हैं, डॉक्टर से सलाह लेते हैं कि डॉक्टर साहब कुछ आप ऐसी दवा बता दीजिए कि मैं इस मेरे इस बकरे को पिला दूं जिससे बड़ा हो जाए, जिससे मोटा तकड़ा ताकतवर हो जाए, जिससे मुझे ज़्यादा मुनाफा मिल सके। पशु पशु मालिक क्या करता है, मुनाफे के लिए बकरी पालन करता है, मुनाफे के लिए ही सब कुछ करता है ताकि उसको ज़्यादा पैसे मिले, और ज़्यादा पैसों के लिए बकरे को कुछ भी खिलाने के लिए तैयार है। जब वो डॉक्टर से पूछता है तो डॉक्टर कुछ इंजेक्शन लगाते हैं, हाँ आते हैं इंजेक्शन भी लगाने, कुछ दवाई पिलाने को बोलते हैं। लेकिन जब पशु मालिक इतना बाहर नहीं सह पाता, जब इतनी मेहनत नहीं कर पाता, तो आपको बिना मेहनत के, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और बार बार पशु के सुई भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ओनली उसके मुंह में डालना है, ऐसी दवा लेकर आए। तो अब आपको ये वीडियो डॉक्टर भी एंड तक जरूर देखना, क्योंकि पशु मालिक डॉक्टर से ही पूछते हैं कि डॉक्टर साहब आपको ऐसी मेडिसिन बता दीजिए जिससे कि मेरे बकरे की ग्रोथ बढ़ सके, जिससे मेरे बकरे जल्दी से जल्दी मोटा हो सके। तो डॉक्टर वहाँ पे कुछ मेडिसिन लिख के देते हैं, लेकिन वह ज़्यादा प्रभाव नहीं डालती, डालती है कुछ कुछ प्रभाव। लेकिन आज की ये मेडिसिन साथियों ऐसी है कि आपको यहाँ पर इंजेक्टेबल करने की ज़रूरत नहीं है, यानी गर्दन में लगाने की ज़रूरत नहीं है, ना कुछ दाने बाटे में खिलाने की ज़रूरत है। ओनली पाँच एम एल केवल मुंह में डालने की जरूरत है, केवल पाँच बूंद, पाँच एम एल सॉरी पाँच बूंद यानी पाँच ड्रॉप, पाँच ड्रॉप मुंह में डालिए, बकरे का वजन बढ़ा लीजिए। सिंपल सा फॉर्मूला है। तो साथियों लोग वहाँ पर ज़्यादा खिलाते हैं, बहुत ज़्यादा दाना बांटा चारा खिलाते लेकिन उसकी ग्रोथ नहीं बढ़ती है, फिर पशु मालिक परेशान हो जाते, हताश हो जाते, वह न जाने कौन कौन सी दवा ला के पिलाते, लेकिन फिर भी यदि आपके बकरे का वजन नहीं बढ़ रहा है तो आज आपके लिए मैं एक ऐसी ब्रांडेड दवा लेकर आया हूँ जो आपको हंड्रेड परसेंट काम करेगी। और यह दवा बताने की जो दो दवा के नाम बताऊंगा, इन दवा का नाम सुनने के बाद आप भाग मत जाना, क्योंकि इसके बाद ही मेन दवा शुरू होगी। जो है दो दवा, इनके बाद ही मेन काम है वो शुरू होता है, तो वो वो आप जरूर देख लेना। तो सर सबसे पहले दवा का नाम है, आज मैं आपके लिए कोई एलोपैथिक दवा लेकर नहीं आया हूँ, यानी कोई अंग्रेजी दवा नहीं है और कोई देसी दवा भी नहीं। तो फिर क्या है यार, न तो अंग्रेजी दवा न देसी दवा देनी, फिर क्या देना है? होम्योपैथिक। अरे यार होम्योपैथिक कौन सी दे, अब इसमें से बहुत सारी दवाइयाँ होम्योपैथिक। तो अब बहुत सारे बोलेंगे अरे ये तो हमें पहले से पता था। अब लोग इन दवाओं को और भी कहीं प्रयोग करते हैं, ऐसा नहीं कि केवल मोटा ताज़ा करती, ये कई बीमारियों का नाश भी करती है और पशुओं में कई तरह के फायदे भी प्रोवाइड करती है। यदि आपकी इच्छा हो कि होम्योपैथिक दवा के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, तो मैं इनके ऊपर भी आपको अलग से वीडियो बनाकर भेज दूंगा कि आप होम्योपैथिक दवा कब कब यूज़ कर सकते हैं। तो साथियों होम्योपैथिक दवा में एक दवा का नाम है C H I N two hundred, जिसे जिसको हम चीन भी बोल सकते हैं, ये चाइना भी बोल सकते हैं, नाम ही कुछ ऐसा है, हालांकि चाइना की बनी हुई नहीं है होम्योपैथिक मेडिसिन से। तो ये जो चीन जो चाइना दवा है ये दो सौ इसका ब्रांड नेम है। तो साथियों यह दवा आपको लानी मार्केट से खरीदनी है, ये आपको दो सौ डेढ़ सौ तक आराम से मिल जाएगी, दो सौ ढाई सौ तक कहीं कहीं इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, कुछ मेडिकल वाले इसको कम ज़्यादा प्राइस में सेल कर सकते हैं, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपये में आसानी से मिल जाती है दवा। तो साथियों आप यह दवा लें। अब आपको क्या करना है, जब चाइना आपने दो सौ ले ली, इस China200 को आप क्या करें, बकरे के सुबह पाँच ड्रॉप उसकी जीबान पर, यानी उसके मुंह में पाँच बूंद आपको डालनी है, पाँच बूंद सुबह डालनी है, पाँच बूंद शाम को डालनी है। यदि आप डाल नहीं सकते तो जो बकरा रोटी खाता है तो उस रोटी पे डाल दे पाँच बूंद। बकरा जो पानी पी रहा है एक गिलास में यदि आप बकरे को पानी पिला तो उस पानी में डाल दे। जो भी आप बकरे को खिलाने के लिए दे रहे उसमें आप बकरे को चटा भी सकते हैं, डायरेक्टली उसके मुंह में भी डाल सकते हैं। पाँच बूंद सुबह पाँच बूंद शाम को आपको बकरे के मुंह में डालनी, बहुत शानदार काम करती है ग्रोथ बढ़ाने के लिए। इसके अलावा इसके साथ हमें एक और देनी, वह भी ऐसी होम्योपैथिक जिसका नाम है नक्स वोमिका टू हंड्रेड। अब यह भी आपको पाँच बूंद सुबह पाँच बूंद शाम को दोनों एक साथ दे सकते हैं, नो साइड इफेक्ट। सबसे बड़ा मेन रोल इस दवा का, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसके अगर पाँच छः बूंद ज़्यादा भी चली जाती तो पशु के शरीर में कोई नुकसान नहीं करती, प्योर होम्योपैथिक दवा है। चक्कर आना, वजन घटाना, ब्लड लॉस कुछ भी नहीं, एकदम रामबाण दवा, कुछ भी पशु के शरीर में कुछ भी नुकसान नहीं करती, आपके बकरे को कोई नुकसान नहीं होगा, खाने पीने में कोई प्रभाव नहीं होगा। आप ये पाँच पाँच ड्रॉप उसके सुबह शाम उसके मुंह में डालिए, फिर देखिए आपके बकरे की ग्रोथ कैसे बढ़ती है। मैंने बताया था आपको, अब रुकिए, जाइए मत, रुकिए रुकिए रुकिए, जाइए मत।
ऐसे ही नहीं बढ़ेगा, कुछ और भी। आपको बकरे को कभी भी इसके साथ स्टेरॉइड इंजेक्शन नहीं लगाना। जैसे कि डेक्सामेथासोन हो गया, इसका प्रयोग कभी भी नहीं करना जब भी आप होम्योपैथिक दवा दे रहे हैं। प्रेडनिसोल कभी नहीं लगाना, बीटामेथासोन कभी नहीं लगाना। ये जो इंजेक्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, आइसोफ्लूइड वगैरह, ये आपको जब तक ये आप दवा दे रहे हैं तब तक आप उस बकरे को ये इंजेक्शन न लगाएं। यदि आप ये इंजेक्शन लगा देंगे तो इस दवा का सारा असर खत्म हो जाएगा और यह दवा काम करना बंद कर देगी। जहाँ तक हो यदि आपको बकरा बीमार भी हो जाता है तो एंटीबायोटिक भी कम यूज़ करें, और ये दवा चल रही है तो एंटीबायोटिक नाम मात्र से एंटीबायोटिक लगाए पशु को ताकि ठीक रहता है। यदि आप ज़्यादा आइसोफ्लूइड या ये लगा रहे हैं, आप डेक्सामेथासोन लगा रहे हैं और ये दवा भी दे रहे हैं, फिर बोल रहे हैं सर हमारा बकरा तो बड़ा ही नहीं हो रहा, कैसे होगा, आपने पहले स्टेरॉइड दे रखा है। स्टेरॉइड के साथ यह दवा कांटे की टक्कर है, दोनों की बिल्कुल नहीं बनती। यदि स्टेरॉइड दे दिया तो बस स्टेरॉइड काम करेगा, ये दवा काम करना बंद कर देगी। इसलिए आप जब ये होम्योपैथिक दवा दे रहे हैं तो आप पशु को स्टेरॉइड बिल्कुल ना दें, ये दे दी देंगे तो ये दवा काम करना बंद कर देगी। साथियों इसके साथ आप पशु को जो आपका बकरा उसको बड़ा करने के लिए आप ये दवा दें, इसके साथ मक्का का चिपटा खिलाएं, उसके साथ आप लिवर टॉनिक चालू रखें, मल्टीवर्ग एक्स्ट्रा ये भी दे सकते हैं आप, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। साथियों आप ये दें और आप फिर देखिए आपके बकरे का वजन कैसे बढ़ता है, वह भी बिना दवाई गोली के। ओनली पाँच पाँच बूंद से सुबह शाम आप पशु के जो आपका बकरा उसके मुंह में डाल दीजिए और फिर आपका बकरा तुरंत ही बड़ा होने लगेगा। वह भी आपको कुछ दिन में ही फर्क जरूर नजर आएगा। लेकिन आप ध्यान रखिए स्टेरॉइड इंजेक्शन हमें बिल्कुल नहीं लगाने। साथियों वीडियो पसंद है आप ज़्यादा से ज़्यादा पशु मालिक के साथ इस वीडियो को पहुंचाएं, ताकि वह यदि ये दवा दे भी रहे हैं और उसके साथ यदि इंजेक्शन भी लगा देते हैं तो कोई काम नहीं करेगी। सब बताते हैं यह दवा दीजिए, लेकिन स्टेरॉइड यदि लगा देंगे साथियों तो आपका सारा काम बिगड़ जाएगा। आप ये बस ये सावधानी बरतिए और ये स्टेरॉइड इंजेक्शन पशु को ना लगाइए और उसके बाद आप ये दवा देना चालू करिए, फिर देखिए आपके बकरे कैसे ग्रोथ करने लगते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पर भी आपके दोस्त वगैरह रहते हैं जो बकरी पालन करते हैं उनके वहाँ पर जरूर ये शेयर करें ताकि वह भी देखें और अपने बकरों का वजन जरूर बढ़ाए। तो साथ ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।